बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने मैक्रोफेजेस मोनोसाइट को पढ़ लिया था, तो इस वीडियो के अंदर हम डेंड्रिटिक सेल को पढ़ने वाले हैं, जो कि अगेन एक प्रोफेशनल एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है। एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल क्या करते हैं, एंटीजन को इनगल्फ करने के बाद उसको प्रोसेस करते हैं, पार्शियल प्रोटियोलाइसिस के बाद इसको अपनी मेम्ब्रेन के ऊपर एक्सप्रेस करते हैं in association with M H C type two molecule, जबकि M H C type one molecule आपकी बॉडी के तमाम न्यूक्लिएटेड सेल के ऊपर पड़े हुए होते हैं। अब M H C type two molecule पड़े हुए हैं, जिसकी वजह से एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है, और ये एंटीजन को प्रेजेंट करती है किसको, टी सेल को रिप्रेजेंट करती है, रिप्रेजेंट ना करना बल्कि प्रेजेंट करना, ठीक है। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि ये क्या करती है, ये ना सिर्फ इनेट इम्यून सिस्टम का, क्योंकि पार्ट तो इनेट इम्यून सिस्टम का है, लेकिन ये primary adaptive immune system, primary का मतलब जो प्राइमरी रिस्पॉन्स आता है ना, तो जो प्राइमरी अडाप्टिव इम्यून सिस्टम का रिस्पॉन्स आता है उसको इंड्यूस करते हैं। कौन करते होते हैं, ये वाले जो डेंड्रिटिक सेल पार्ट तो है इनेट इम्यून सिस्टम का, लेकिन अडाप्टिव इम्यून सिस्टम को स्पेसिफिकली प्राइमरी रिस्पॉन्स को स्टिमुलेट करते हैं। अब ये इनको डेंड्रिटिक इसलिए कहते हैं क्योंकि इनका ये रिजेंबल करते हैं डेंड्राइट को। डेंड्राइट क्या होते हैं, लॉन्ग नैरो ब्रांचेस होती हैं। अब इनकी लॉन्ग नैरो ब्रांचेस इस वजह से होती है कि किसी भी फॉरेन मटीरियल को, फॉरेन पार्टिकल को, इन्फेक्शियस पार्टिकल को आराम से कॉन्टैक्ट कर ले, आराम से उसको रिकॉग्नाइज कर ले। That is why they have long narrow branches. अब डेंड्रिटिक सेल होते किस जगह पे? डेंड्रिटिक सेल हमारी उस जगह पे होती है जो हमारे बैरियर बनाते हैं। जैसे आपको पता है कि एक्सटर्नली स्किन होती है, इंटरनली म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, जीआईटी के रेस्पिरेटरी ट्रैक के और जेनिटो यूरिनरी ट्रैक के, तो स्किन और म्यूकोजा के अंदर ये डेंड्रिटिक सेल मौजूद होते हैं। अभी डेंड्रिटिक सेल डिराइव्ड होते हैं मोनोसाइट से, ठीक है। कुछ डेंड्रिटिक सेल ऐसे होते हैं जो मोनोसाइट से होते हैं। अब ये थोड़ी सी एक्सेप्शन आपको नजर आ रही है। आपने तो शायद ये पढ़ा होगा कि मोनोसाइट से मैक्रोफेजेस बनाते हैं, लेकिन मोनोसाइट टिश्यू में जाने के बाद डेंड्रिटिक सेल भी बना सकते हैं और मोनोसाइट मैक्रोफेजेस भी बना सकते हैं। और ये macrophages dendritic cell direct granulocyte progenitor cell से भी निकल सकते हैं, जिसको आप मोनोसाइट प्रोजेनिटर भी बोल सकते हैं। अब हम यहाँ पे देख रहे थे, ठीक है, तो जिस तरह मैक्रोफेजेस काम करते थे, डेंड्रिटिक सेल भी बिल्कुल पहले वही काम करते हैं कि फॉरेन मटेरियल को इनगल्फ करते हैं, इनगल्फ करने के बाद इसकी पार्शियल प्रोटियोलाइसिस करते हैं, पेप्टाइड फ्रैगमेंट बनाते हैं जिनको आप एंटीजन बोल सकते हैं। फिर इस एंटीजन को प्रेजेंट करते हैं फॉर हेल्पर टी सेल, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर पहले इन्होंने बताया कि इनके पास दो तरह के मालिक्यूल हैं, एम एच सी वन और एम एच सी टू, क्योंकि पता है ना कि न्यूक्लिएटेड है तो उनके पास एम एच सी वन और एम एच सी टू। और अगर ये एंटीजन को प्रेजेंट करें एम एच सी टाइप वन के साथ, तो ये साइटोटॉक्सिक टी सेल को इंटरेक्ट करते हैं, साइटोटो साइटोटॉक्सिक टी सेल को ये आके रिस्पॉन्स करवाते हैं। लेकिन अगर इन्होंने हेल्पर टी सेल को अगर रिस्पॉन्स भेजना हो तो ये टाइप टू के ज़रिए भेजते हैं, ठीक है। तो ये इस पैराग्राफ के अंदर कुछ सिमिलैरिटीज़ लिखी हुई है जो मैक्रोफेजेस से आपको देखने को मिलती है, सिमिलर देखने को मिलती है। इसके बाद कुछ ऐसे डिफरेंस भी होते हैं जो आप डेंड्रिटिक सेल को मैक्रोफेजेस से डिफरेंशिएट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं कि जो डेंड्रिटिक सेल है इनके कुछ दो इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। पहला इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि ये एंटीजन को कलेक्ट करते हैं, फिर एंटीजन को कलेक्ट करने के बाद क्योंकि ये बैरियर लोकेशन के ऊपर है तो एंटीजन को कलेक्ट करेंगे एक बैरियर के अंदर, फिर ये बैरियर से माइग्रेट करना शुरू कर देंगे, ठीक है। और ये बैरियर से होने के बाद कहाँ पे चले जाएंगे, हमारे लिम्फेटिक वेसल के अंदर। फिर लिम्फेटिक वेसल जाती होती है लिम्फ नोड के पास। तो ये इनका पहला फंक्शन क्या होगा, पहला इंपॉर्टेंट फीचर क्या होगा जिसको मैक्रोफेजेस से डिफरेंशिएट करता है। मैक्रोफेजेस तो जहाँ पे थे वैसा का वैसे ही रहते हैं, लेकिन जो डेंड्रिटिक सेल होती है बैरियर सेल के अंदर मौजूद होती है, हमारे बैरियर सरफेस के ऊपर होते हैं, स्किन और म्यूकोजा के ऊपर। वहाँ पे एंटीजन को कलेक्ट करने के बाद लिम्फ वेसल्स में जाते हैं, लिम्फ वेसल में जाने के बाद लिम्फ नोड के पास चले जाते हैं। अब इन्होंने ट्रैवल करना है, ट्रैवल करने के लिए इनको मूवमेंट करवानी है और मूवमेंट अगेंस्ट द केमिकल होती है, जिसको आप बोल सकते हो कीमोटैक्सिस। और जो मूवमेंट टुवर्ड्स द केमिकल होती है उसको क्या बोलते हैं, कीमोटैक्सिस बोलते हैं। अब कीमोटैक्सिस करवानी है तो इनके सेल के सरफेस के ऊपर कुछ रिसेप्टर्स होते हैं जिनको आप सी सी कीमोकाइन रिसेप्टर बोलते हैं, ठीक है। सी सी क्यों बोला, क्योंकि इनके स्ट्रक्चर के अंदर आपको सी सी यूनिट देखने को मिलता है। ये हमने कीमोकाइन वाले में देखे गए, जब हम यहाँ पे आएंगे ना, यहाँ पर कीमोकाइन ऑफ मेडिकल इंपॉर्टेंस, तो अल्फा और बीटा, जो बीटा है वो सी सी है, जो किसके ऊपर, जो किसको अट्रैक्ट करते हैं, मोनोसाइट को, और मोनोसाइट से क्या बनना है, मोनोसाइट से ही डेंड्रिटिक सेल बननी है और ये प्रोड्यूस होती है। ये तो हम बाद में देख लेंगे, हम इसकी बात कर रहे थे कि इन्होंने कीमोटैक्सिस करवानी है। कीमोटैक्सिस के लिए दो चीज़ें चाहिए, वो केमिकल कंपाउंड चाहिए जिस, ठीक है, कीमोकाइन चाहिए और इसका एक रिसेप्टर चाहिए। तो कीमोकाइन का रिसेप्टर तो इनके सेल के सरफेस के ऊपर होता है जिसको सी सी आर सेवन बोलते हैं। और जो कीमोकाइन होते हैं ये लिम्फ नोड्स के अंदर, लिम्फॉइड टिश्यू के अंदर कुछ स्ट्रोमल सेल्स होती है जिनको बोल सकते हैं फाइब्रोब्लास्टिक रेटिकुलर सेल या स्ट्रोमल सेल, वो प्रोड्यूस करते हैं। तो ये कीमोकाइन यहाँ से प्रोड्यूस होते हैं, इनके रिसेप्टर इनके सरफेस के ऊपर मौजूद होते हैं। अब ये लिम्फ नोड के पास तो पहुंच गया, किस तरह से पहुंच गया, कीमोटैक्सिस के जरिए। तो लिम्फ नोड में जाने के बाद ये एंटीजन को प्रेजेंट करेंगे, किन के साथ, एम एच सी प्रोटीन के साथ। और किसके करेंगे, किसके लिए करेंगे, ये नेव टी सेल। अब नेव टी सेल का मतलब है ऐसा टी सेल जो मेच्योर तो हो गया लेकिन इनएक्टिव है, इसने अभी तक एंटीजन को एक्सपोज नहीं किया, एंटीजन का भी इसके सामने एक्सपोजर नहीं हुआ, तो उसको नेव टी सेल बोलते हैं, ठीक हो गया। तो जो डेंड्रिटिक सेल होते हैं ना कि मैक्रोफेजिस, जो कि टी सेल को प्राइम करते होते हैं। तो जो डेंड्रिटिक सेल यही होते हैं जो नेव टी सेल को एक्टिव कराते होते हैं। अब जो एक्टिव टी सेल हो जाता है हेल्पर टी सेल, अब उस हेल्पर टी सेल क्या करेगा, उस मैक्रोफेज के साथ जिसने उसी एंटीजन को डिस्प्ले करवाया होगा, तब वो क्या करना शुरू कर देगा, वो क्या करना शुरू कर देगा, वो साइटोकाइन प्रोड्यूस करना शुरू कर देगा। मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ इस डायग्राम से। तो अगर आप इस डायग्राम में देखें तो इस डायग्राम के अंदर मैक्रोफेजेस हैं और दूसरी तरफ डेंड्रिटिक सेल है। डेंड्रिटिक सेल ने ही सबसे पहले क्या करवाई है, नेव टी सेल को एक्टिव टी सेल के अंदर कन्वर्ट करा दिया, जिसको आप प्राइमिंग ऑफ अडाप्टिव इम्यूनिटी बोलते हैं, एक्टिवेशन इनकी। अब ये जो टी सेल जिसको एंटीजन का एक्सपोजर हो गया, अब ये क्या करेगा क्या, अब वही हेल्पर टी सेल या इफेक्टर टी सेल वो पेरिफेरल टिश्यू की तरफ माइग्रेट करेगा। और जब यही वाला उस मैक्रोफेज के साथ कॉन्टैक्ट करेगा जिसने सेम एंटीजन को डिस्प्ले किया हुआ है, तब ये क्या करना शुरू कर देगा, इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइन प्रोड्यूस करना शुरू कर देगा। कौन प्रोड्यूस करना शुरू करेगा, हेल्पर टी सेल, ताकि वो साइटोकाइन हो गए वो मैक्रोफेज को क्या करे कि वो मैक्रोफेज को इनेबल करते हैं कि वो पैथोजन को डिस्ट्रॉय कर दे और टिश्यू को रिपेयर करना शुरू कर दे। तो ये इस तरह से काम करते होते हैं। डेंड्रिटिक सेल ही प्राइमिंग करवाते होते हैं, ना कि मैक्रोफेजेस। तो ये आपने इंपॉर्टेंट डिफरेंस को देख लेना है कि macrophages only interact with already activated T cell. जो टी सेल पहले से एक्टिवेट हो चुकी है, जो डेंड्रिटिक सेल्स होते हैं पेरिफेरल इन्फ्लेम टिश्यू के अंदर, उसी के साथ इंटरेक्ट करते हैं। इस तरह आपको समझ आ गया होगा कि प्राइमिंग किसका फंक्शन है, डेंड्रिटिक सेल का। अब इसके अलावा जो सेकंड इंपॉर्टेंट फीचर होता है डेंड्रिटिक सेल का कि ये वाले क्या करते हैं, जो इनके एंडोसोमल होते हैं, जो एंडोसोम बनती है ना, एंडोसोम, ठीक है, रिसेप्टर मीडिएटेड एंडोसाइटोसिस की वजह से, तो जो उस एंडोसोमल एंटीजन होते हैं उसको क्लास वन एमएचसी के साथ क्या करते हैं, क्या करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, प्रेजेंट करते होते हैं। अब आपको पता है कि हमारे तमाम न्यूक्लिएटेड सेल के ऊपर प्लेटलेट आरबीसी के अलावा वो क्या करते हैं, वो साइटोसोलिक पेप्टाइड को अ, करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं एमएचसी टाइप वन मॉलिक्यूल के साथ एसोसिएटेड। नॉर्मली ये पेप्टाइड सेल के अपने होते हैं और ये साइटोटॉक्सिक टी सेल के लिए होते हैं। ये साइटोटॉक्सिक टी सेल को ये बताते हैं कि हमारी बॉडी के अपने सेल है, इनके खिलाफ इम्यून रिस्पॉन्स नहीं होना। लेकिन अगर सेल वायरस इन्फेक्टेड हो जाए या कैंसर इन्फेक्टेड हो जाए कि मलिग्नेंट सेल हो गया, तो जो वायरल पेप्टाइड्स हो गए या कैंसर वाले जो पेप्टाइड्स होते हैं वो रिप्रेजेंट हो गए एम एच सी वन के साथ। अब उनको साइटोटॉक्सिक टी सेल रिकॉग्नाइज कर लेगा। ठीक हो गया। इसके साथ कुछ स्पेशलाइज्ड डेंड्रिटिक सेल भी होते हैं जो क्या करते हैं, फैगोसाइटोस करते हैं वायरल पार्टिकल को, कि वो वायरस का पार्टिकल आया उसको फैगोसाइटोस किया एंडोसोम के अंदर, रिसेप्टर मीडिएटेड एंडोसाइटोसिस के अंदर, और फिर इसको प्रेजेंट किया क्लास वन और क्लास टू के साथ, क्लास वन और क्लास टू के साथ। नॉर्मली ये होना चाहिए था कि पहले वायरस इन्फेक्ट करता, वायरस की अपनी चीज़ें बनना शुरू हो जाती, लेकिन उसने क्या किया, वायरस की इन्फेक्शन के बगैर ही वायरस के जो पेप्टाइड होते हैं, वायरल पार्टिकल्स होते हैं, उनको एम एच सी वन और एम एच सी टाइप टू के लिए प्रेजेंट करवा दिया। मतलब उसने एक स्टेप को बाईपास कर दिया जिसमें सेल इन्फेक्टेड होता था वायरस को, तो उसको बोलते हैं क्रॉस प्रेजेंटेशन, क्रॉस प्रेजेंटेशन। और जिसकी वजह से होता क्या है, जिसकी वजह से जो डेंड्रिटिक सेल्स होते हैं वो नेव साइटोटॉक्सिक टी सेल होती है, उनको प्राइम करते होते हैं, उनको एक्टिवेट कराते होते हैं, उनको एंटीजन का एक्सपोजर करवा देती है ताकि वो आसानी से जो वायरस की चीज़ों को पहचान सके। For example hepatitis B virus है, हेपेटाइटिस बी वायरस उसके अगेंस्ट इम्यूनिटी प्रोवाइड कर सके विदाउट बिकमिंग इन्फेक्टेड, के इन्फेक्टेड हुए बगैर वायरल प्रोटीन को एक्सप्रेस किए बगैर वायरल पार्टिकल्स को अपनी एंडोसोम के जरिए एम एच सी वन और एम एच सी टाइप टू के जरिए प्रेजेंट करवा देना। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं क्रॉस प्रेजेंटेशन, लेकिन इसका मैकेनिज्म अभी तक अंडरस्टूड नहीं है।
इसके बाद देख लेते हैं granulocyte neutrophil. Neutrophil most abundant immune cells होते हैं ब्लड के अंदर, मोस्ट अबंडेंट 65 या 63% इतनी ही होते हैं। अब ये फैगोसाइट्स हैं जो कि माइलॉइड वाइट ब्लड सेल वाली कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इनके साथ साथ इनको ग्रैन्युलोसाइट भी बोलते हैं क्योंकि इनके साइटोप्लाज्म के अंदर ग्रैन्यूल्स होते हैं जो राइट स्टेन से विजिबल होते हैं। अब न्यूट्रोफिल हमारे इनेट होस्ट डिफेंस का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। अगर न्यूट्रोफिल का काउंट कम हो जाए या उनका फंक्शन ख़राब हो जाए या ख़त्म हो जाए तब क्या होगा, इम्यूनिटी इतनी ज़्यादा कम हो जाएगी और रिकरेंट इन्फेक्शन बार बार होते रहेंगे। तो that is why neutrophil are very important. अब यहाँ पर अगर आप यहाँ पर आ जाओ तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो न्यूट्रोफिल के ग्रैन्यूल्स होते हैं that is why they are called granulocyte, वो न्यूट्रल कलर लेते हैं, पेल पिंक कलर लेते हैं राइट स्टेन के साथ। लेकिन इओसिनोफिल के अंदर कौन सा कलर आता है, रेड आता है। बेजोफिल के अंदर ब्लू आता है। अगर आप इस डायग्राम से देखो तो इस डायग्राम के अंदर जो न्यूट्रोफिल है तकरीबन न्यूट्रल या पेल पिंक आते हैं, जबकि इओसिनोफिल हमें तकरीबन रेड अपेयर होती है, बेजोफिल ब्लू होती है, बी से बेजोफिल, बी से ब्लू, तो इस तरह से अपेयर होते हैं। और बेजोफिल का जो होता है एजेंट, बेजोफिल का बिल्कुल सिमिलर एजेंट टिश्यू के अंदर मास्ट सेल होता है। बेजोफिल तो ब्लड के अंदर, मास्ट सेल हमारे टिश्यू के अंदर होते हैं। अब ये डिफरेंस क्यों आया स्टेनिंग का? डिफरेंस इसलिए आया कि इनके ग्रैन्यूल्स का जो कंटेंट था वो डिफरेंट था। जो पिंक ग्रैन्यूल्स होते हैं न्यूट्रोफिल के अंदर वो असल में लाइसोसोम्स होते हैं जिनके अंदर डिग्रेडेटिव एंजाइम्स होते हैं, न्यूक्लियेजेस, प्रोटीएजेस जो तोड़ते फोड़ते हैं। अब जिस तरह मैक्रोफेजेस थे, न्यूट्रोफिल के पास भी सरफेस रिसेप्टर्स होते हैं फॉर आई जी जी। अब आई जी जी के पास रिसेप्टर है तो आई जी जी जब इनके रिसेप्टर पर जाके बाइंड करेगा तो इनके फैगोसाइटोसिस को इन्हांस कर देगा, तो उसको बोलते हैं ऑप्सोनाइजेशन। न्यूट्रोफिल के पास एम एच सी टाइप वन तो होती है लेकिन M H C type two protein इनके ऊपर नहीं होती, that is why they are not called antigen presenting cell. लेकिन मैक्रोफेजेस फैगोसाइट और एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल दोनों होते हैं। अब न्यूट्रोफिल असल में क्या है, टू एज स्वॉर्ड है, इसके दो फंक्शन है, इसका एक पॉजिटिव एज होगा एक नेगेटिव एज होगा। किस तरह से पॉजिटिव एज किया है कि इनके पास पावरफुल माइक्रोबाइसिडल एक्टिविटी है, जब भी कोई माइक्रोब आएगा तो उसको किल करने की कैपेसिटी रखती है। लेकिन नेगेटिव क्या होगा कि बाज़ औक़ात आपको पता है कि जब जंग होती है तो जंग में ना सिर्फ दुश्मन मारा जाता है बल्कि अपने भी कुछ नुकसान होता है, तो कुछ चीज़ें ये प्रोड्यूस करती है डिग्रेडेटिव एंजाइम, वो डिग्रेडेटिव एंजाइम हमारे नॉर्मल टिश्यू को भी डैमेज करना शुरू कर देता है, नॉर्मल टिश्यू को भी डैमेज करना शुरू कर देता है। तो ये इसका नेगेटिव एज होता है। पॉजिटिव एज क्या हो गया, माइक्रोबाइसिडल एक्टिविटी, लेकिन नेगेटिव एज क्या हो गया, tissue damage. For example neutrophil एक प्रोड्यूस करता है न्यूट्रोफिल जिलेटिनेस एसोसिएटेड लाइपोकैलिन, जिसको L N N G L या लाइपोकैलिन टू बोलते हैं। अभी होता क्या है, ये एक ऐसा प्रोटीएज है ना जो किडनी को डैमेज करता होता है, जो किसमें आता होता है, पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस के स्ट्रेप्टोकोकस का इन्फेक्शन हुआ तो एंटीजन एंटीबॉडी का जो कॉम्प्लेक्स ग्लोमेरुलस के अंदर डेपोजिट होना शुरू हो गया, तो उसके अगेंस्ट ये प्रोटीन रिलीज होती है न्यूट्रोफिल के अंदर और वो किडनी को डैमेज करना शुरू कर देती है। तो यहाँ पर क्या होता है, इम्यून कॉम्प्लेक्स वहाँ पे जाके अटैच हो जाती है। अब दो दूसरा सेल है वो ग्रेनुलोसाइट के अंदर इओसिनोफिल। अब इओसिनोफिल क्या है, इओसिनोफिल भी वाइट ब्लड सेल है, माइलॉइड वाइट ब्लड सेल होते हैं। अब इनके अंदर भी साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स होते हैं, लेकिन राइट स्टेन के अंदर ये रेड लेते होते हैं, बेजोफिल में ब्लू कलर आता है। अब रेड कलर क्यों आता है? क्योंकि नेगेटिवली चार्ज इओसिन डाई होती है, नेगेटिवली चार्ज इओसिन डाई होती है। अब वो जो नेगेटिवली चार्ज इओसिन डाई होती है, इनकी positively charge major basic protein के साथ बाइंड करती है, क्योंकि इनके अंदर क्या होता है, positively charge major basic protein होती है। जबकि ग्रैनुलोसाइट के अंदर, बेसोफिल के अंदर क्या होगा कि जो पॉजिटिवली चार्ज मिथाइलिन ब्लू होगी वो नेगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल के साथ बाइंड करती है, जबकि न्यूट्रोफिल के अंदर तो कोई ऐसा कोई पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस थे ही नहीं। तो इनके ग्रैन्यूल्स में कौन से चार्जेस होते हैं, पॉजिटिव चार्जेस होते हैं। इनके ग्रैन्यूल के अंदर क्या होती है, नेगेटिव चार्जेस होते हैं। जब इनके ग्रैन्यूल के अंदर पॉजिटिव चार्जेस हो गए तो इनके लिए नेगेटिवली चार्ज डाई आएगी, जिसको इओसिन डाई बोलते हैं। और पॉजिटिवली चार्ज मालिक्यूल किस वजह से आए, मेजर बेसिक प्रोटीन की वजह से आए। अब न्यूट्रोफिल का काउंट किन किन के अंदर ज़्यादा होता है, किन दो कंडीशन के अंदर, तो पहला पैरासिटिक इन्फेक्शन या पैरासिटिक डिजीज़ के अंदर, दूसरा हाइपर सेंसिटिविटी डिजीज़ के अंदर। इनके अंदर न्यूट्रोफिल का काउंट ज़्यादा देखने को मिलता है। Parasitic disease for example nematodes है, ट्रीमाटोड्स है, नीमाटोड्स, ठीक है, इनकी वजह से हो सकता है। दूसरा hyper sensitivity disease, for example asthma, serum sickness. एक बात आपने नोट किया कि जो जो पैरासाइट होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, प्रोटोजोआ और वॉर्म्स, हेलमिन्थीस। तो हेलमिन्थीस की वजह से तो इओसिनोफिलिया हो जाएगा, लेकिन प्रोटोजोआ इसकी वजह से इओसिनोफिलिया नहीं होता। प्रोटोजोआ के अंदर ये इओसिन इओसिनोफिल इन्वॉल्व नहीं होते। अब ये इनका फंक्शन क्या क्या होता है इनके ग्रैन्यूल्स के कंटेंट का, तो इओसिनोफिल के अंदर मेजर मेजर बेसिक प्रोटीन है जिसकी वजह से इओसिन डाई को कैप्चर करते हैं। तो मेजर बेसिक प्रोटीन है हमारे रिस्पायरेटरी एपिथेलियम को डैमेज कर सकती है और एस्थमा के पैथोजेनेसिस को कंट्रीब्यूट करती होती है, ठीक है। तो ये तो हो गया नेगेटिव एज। अब इसका पॉजिटिव एज क्या होगा कि क्या फ़ायदा होगा? कहते हैं कि जो हमारे वॉर्म्स होते हैं, पैरासाइट्स होते हैं, उनके माइग्रेटरी लार्वा होते हैं। लार्वा से अडल्ट बनना है, पहले एग होता है, फिर लार्वा, फिर अडल्ट। तो फॉर एग्जांपल स्ट्रोंगिलाइड्स हैं और ट्रिकिनेला, इनके जो लार्वा होते हैं ना, उनके लार्वा के अगेंस्ट डिफेंस प्रोवाइड करते हैं। कैसे कि जो ये पैरासाइट्स होते हैं ना, ये आईजीई और इओसिनोफिल इनके साथ कोटेड हो जाते हैं। अब इओसिनोफिल के पास आईजीई के रिसेप्टर्स होते हैं। अब ये वाला जो कॉम्प्लेक्स होता है ये लार्वा के सरफेस के ऊपर जाके अटैच हो जाता है। जब ये अटैच हो जाता है तो इओसिनोफिल अपने ग्रैन्यूल्स को अटैच करना शुरू कर देता है। इओसिनोफिल जब अपने ग्रैन्यूल को रिलीज करना शुरू कर देगा, डिस्चार्ज कराना शुरू कर देगा, तो जो मेजर बेसिक प्रोटीन होती है ये लार्वे की आउटर सरफेस को, जिसको क्यूटिकल बोलते हैं, उसको नुकसान पहुंचा देती है, उसको नुकसान पहुंचा देती है। इसके साथ इसे ग्रैन्यूल्स के अंदर ल्यूकोट्राइन और परोक्सीडेज भी होते हैं जो टिश्यू को डैमेज कर सकते हैं और इन्फ्लेमेशन भी करवा सकते होते हैं। जिसके साथ एक और इंपॉर्टेंट फंक्शन न्यूट्रोफिल का क्या है कि वो इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस भी कर सकते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी। ऊपर तो लिखा था कि इन्फ्लेमेशन को बढ़ा भी रहे हैं, लेकिन इनका मेजर फंक्शन ये भी है कि इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस भी कर सकती है। किस तरह से कि जो इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स होते हैं उनको तोड़ने फोड़ने का काम यही करते हैं। कैसे? ग्रैन्यूल्स ऑफ इओसिनोफिल, इओसिनोफिल के ग्रैन्यूल्स के अंदर आपको हिस्टामिनेज एंजाइम होता है जो हिस्टामिन को तोड़ता होता है। हिस्टामिन आपको पता है कि जो immediate hyper sensitivity reaction, allergic reaction इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। इओसिनोफिल बैक्टीरिया को फेगोसाइटोस कर सकता होता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा वीक एक्शन है और इसके साथ साथ इनके सरफेस के ऊपर M H C type two molecule नहीं होते, तो इनका बैक्टीरिया के अगेंस्ट प्रोटेक्शन ना होने के बराबर होती है।
कहते हैं कि किसी जगह पर अगर पैरासिटिक इन्फेक्शन हो गया है तो वहाँ पर इओसिनोफिल को बुलाना, तो इओसिनोफिल को बुलाने के लिए क्या चाहिए आपको? कीमोकाइन और साइटोकाइन चाहिए। तो साइटोकाइन कौन सा इन्वॉल्व होता है? इंटरल्यूकिन 5, और कीमोकाइन कौन सा होता है? इओटैक्सिन। ईओ, ई यू से क्या हो गया? ई यू का मतलब है इओसिनोफिल, टैक्सिन का मतलब कीमोटैक्सिस से निकला है। तो ये कीमोकाइन और इंटरल्यूकिन उसको बुलाते होते हैं इओसिनोफिल को कि इस जगह के ऊपर इन्फ्लेमेशन हो गया तो इन्फ्लेमेशन को कम करो, या इस जगह के ऊपर पैरासिटिक वॉर्म इन्फेक्शन हो गया इस जगह को कम करना चाहिए। अब इसके बाद हम देख लेते हैं granulocyte, basophil and mast cell. Basophil blood के अंदर और मास्ट सेल आपके टिश्यू के अंदर होते हैं। अब ये करते क्या है? अब जो बेसोफिल है ये वाइट ब्लड सेल है, इनके पास भी साइटोप्लाज्मिक ग्रैन्यूल्स होते हैं जो राइट स्टेन से अपनी स्टेनिंग लेते होते हैं, लेकिन राइट स्टेन से ब्लू होते होते हैं। क्यों? क्योंकि इनके ग्रैन्यूल का कंटेंट होता है, इनके ग्रैन्यूल का चार्ज नेगेटिवली चार्ज यानी नेगेटिव होते हैं, जबकि जो डाई इस्तेमाल करते हैं वो पॉजिटिवली चार्ज होती है। उसका एक नाम है मिथाइलिन ब्लू डाई होती है। अब बेसोफिल ब्लड के अंदर होते हैं, मास्ट सेल आपको टिश्यू के अंदर देखने को मिलती है। इनको आप रेजिडेंट सेल भी बोल सकते हैं टिश्यू के, ठीक हो गया। स्पेशली जो मास्ट सेल्स रिस्पायरेटरी और जीआईटी के म्यूकोजा के अंदर और स्किन के अंदर देखने को मिलते हैं। अब मास्ट सेल और बेसोफिल इन दोनों की इन दोनों की सरफेस के ऊपर रिसेप्टर्स होते हैं फॉर आईजीई। आईजीई एंटीबॉडीज़ हैं, एंटीबॉडीज़ की लाइट और हैवी चेन होती है। हैवी चेन और लाइट चेन इनके भी एक कांस्टेंट पोर्शन और वेरिएबल पोर्शन होते हैं। तो कांस्टेंट पोर्शन होता है हैवी चेन का आईजीई का, वो जाके अटैच करता होता है। अब आईजीई मालिक्यूल के साथ लगे हुए होते हैं एंटीजन लगे होते हैं। क्या लगे होते हैं? एंटीजन लगे होते हैं, ठीक है। यानी जब आईजीई मालिक्यूल के साथ एंटीजन लग जाए तो फिर जो मास्ट सेल के सरफेस के ऊपर या बेसोफिल के सरफेस के ऊपर आईजीई एंटीजन कॉम्प्लेक्स ये इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स को रिलीज करता है जो पहले से बने बनाए होते हैं, प्री फॉर्म्ड होते हैं। अब इसके अंदर हिस्टामिन, प्रोटियोलिटिक एंजाइम, प्रोटियोग्लाइकन जिसमें हेपेरिन भी होती है, इसके साथ इकोसिनाइड्स में प्रोस्टाग्लैंडिन, ल्यूकोट्राइन्स भी होते हैं। ये सारे क्या करवाते हैं? इन्फ्लेमेशन करवाते हैं। उसके साथ साथ इमीडिएट हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन भी करवाते हैं, जिसकी माइल्ड फॉर्म यूरिटिकेरिया है और सीवियर फॉर्म सिस्टेमिक एनाफ्लेक्सिस है। अब ये होती क्या चीज़ें है, इसको हमने इमीडिएट हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन या एलर्जी वाले चैप्टर के अंदर पढ़ना है। अब बेसोफिल और मास्ट सेल को जैसे साइटोकाइन भी प्रोड्यूस करते हैं, कीमोकाइन भी प्रोड्यूस करते हैं, जो दूसरे सेल्स को अट्रैक्ट करना शुरू कर देते हैं। किस तरह से कि जो आपकी मास्ट सेल है, मास्ट सेल के सरफेस के ऊपर टी एल आर रिसेप्टर्स होते हैं, टी लिम्फोसाइट रिसेप्टर, ठीक है, T L R, sorry T lymphocyte नहीं, टोल लाइक रिसेप्टर है। तो टोल लाइक रिसेप्टर बैक्टीरिया और वायरसेस को रिकॉग्नाइज करते हैं, ठीक है, रिकॉग्नाइज करते हैं। फिर रिकॉग्नाइज करने के बाद ये कुछ ऐसे साइटोकाइन प्रोड्यूस करते हैं, एंजाइम प्रोड्यूस करते हैं जो इन्फ्लेमेशन करवाते हैं, जो न्यूट्रोफिल को और डेंड्रिटिक सेल को इन्फेक्शन वाली जगह के ऊपर बुला लेते हैं, ठीक हो गया। तो इस तरह से जाके काम करते हैं। अब तक हमने क्या क्या पढ़ लिया, हमने macrophages, dendritic cell, neutrophil, इओसिनोफिल, बेसोफिल, मास्ट सेल्स को पढ़ लिया। अब इनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को वन बाय वन देख लेते हैं। मैक्रोफेजेस लार्ज फेगोसाइट्स होते हैं, हमारे तकरीबन तमाम टिश्यू के अंदर मौजूद होते हैं। इनके ऊपर क्लास टू एमएचसी की एक्सप्रेशन होती है। की फंक्शन क्या है? इनगल्फ करना और किल कर देना, रिमूवल ऑफ डेब्रिस है, टिश्यू रिपेयर है। अब इनका इंटरेक्शन विद अडाप्टिव इम्यूनिटी के अडाप्टिव इम्यूनिटी के साथ कुछ इंटरेक्शन होता है। आपको पता है कि इनके सरफेस के ऊपर आईजीजी रिसेप्टर्स होते हैं। वो आईजीजी रिसेप्टर्स क्या करते हैं? फेगोसाइटोसिस को इन्हांस करते हैं, जिसको आप ऑप्सोनाइजेशन बोलते हैं। इसके साथ इनकी एक्टिवेशन कराने के लिए interferon gamma, tumour necrosis factor alpha, जो कि हेल्पर टी सेल से प्रोड्यूस होते हैं। और ये प्रोफेशनल एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है जिनके ऊपर एमएचसी टाइप टू मॉलिक्यूल देखने को मिलता है। डेंड्रिटिक सेल, इसके शेप को देखेगा, ब्रांचिंग सेल है, इसके साथ लॉन्ग ब्रांचिंग्स है, सेंटिनल सेल है, ठीक है। और ये किसी भी एपिथेलियल बैरियर्स के ऊपर, स्किन और म्यूकोस मेम्ब्रेन के ऊपर मौजूद होते हैं। सेकेंडरी लिम्फाइड ऑर्गन के अंदर भी होती है, लिम्फ नोड वगैरह। इनके ऊपर क्लास टू एमएचसी की एक्सप्रेशन होती है। फंक्शन क्या है? एंटीजन को अपटेक करना, प्रेजेंटेशन करना और क्रॉस प्रेजेंटेशन। क्रॉस प्रेजेंटेशन का मतलब क्या है कि बगैर किसी इन्फेक्टेड हुए हुए ये एम एच सी वन और एम एच सी टाइप टू के साथ एंटीजन को प्रेजेंट करते होते हैं। प्रोफेशनल एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है जो कि क्लास टू को, क्लास टू और क्लास वन दोनों को करते होती है। और इनका प्राइमरी फंक्शन क्या है? जो टी सेल है, नेव टी सेल, जिन्होंने अभी भी एंटीजन को एक्सपोज नहीं किया, एंटीजन का सामना नहीं किया, उनको प्राइमिंग कराना, उनको एक्टिवेट कराना। न्यूट्रोफिल मोस्ट कॉमन ल्यूकोसाइट है ब्लड के अंदर, सबसे ज़्यादा होते हैं और किसी भी इन्फ्लेम या नेक्रोटिक टिश्यू को सबसे पहले रिस्पॉन्ड करते होते हैं न्यूट्रोफिल। इनगल्फ करते हैं, बैक्टीरिया को किल करते हैं, फंजाई को भी किल करते हैं, इसके साथ सेलुलर डेब्रिस को डाइजेस्ट कर देते हैं। एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल नहीं है। इनको टिश्यू की तरफ अट्रैक्शन करवानी है तो इनके लिए कुछ कीमोकाइंस होते हैं जो कि टी सेल डिराइव्ड होते हैं। फॉर एग्जांपल इंटरल्यूकिन 17 इनको बुलाते होते हैं, जबकि इओसिनोफिल के लिए इंटरल्यूकिन 5 और था इओटैक्सिन था। और इनके ऊपर सरफेस आईजीई रिसेप्टर्स होते हैं। इओसिनोफिल ग्रैन्यूल्स के अंदर मेजर बेसिक प्रोटीन होती है, इन्फ्लेम टिश्यू तक पहुंच जाती है इओटैक्सिन के जरिए। ग्रैन्यूल प्रोटीन होती है हमारे बॉडी के सेल के लिए टॉक्सिक होती है, एस्थमा में एलर्जिक रिएक्शन के अंदर ये इन्वॉल्व हो जाती है। और इसका पॉजिटिव एज क्या होगा? पॉजिटिव एज ये है कि हेलमिन्थीस का इन्फेक्शन होता है, ट्रीमाटोड्स, नीमाटोड्स, इनमें प्रोटेक्टिव होती है। बेसोफिल क्या है? ब्लड के अंदर बहुत कम होती है, 0.4% होती है। और ये जो मास्ट सेल्स हमारे टिश्यू में होते हैं, स्पेसिफिकली जो टिश्यू वेस्कुलेचर को सराउंड करते होते हैं, इन्होंने histamine, protease, chemokine, cytokine produce करना, जिसमें एलर्जिक और एनाफाइलैक्सिक रिएक्शन। माइल्ड एलर्जी कौन सी होगी? उर्टिकेरिया। और जो सीवियर एलर्जी है सिस्टेमिक एनाफिलेक्सिस। इन दोनों के ऊपर आईजीई रिसेप्टर्स होते हैं, जो आईजीई रिसेप्टर आईजीई मालिक्यूल को होल्ड कर लेते हैं और आईजीई मालिक्यूल एंटीजन को रिकॉग्नाइज करते होते हैं। तो ये तो हमने पढ़ लिया ग्रेनुलोसाइट और मास्ट सेल, बेसोफिल। अब लास्ट रह गया है नेचुरल किलर सेल। अब नेचुरल किलर सेल हमारी इम्यूनिटी में दो तरह के दो तरह के रोल परफॉर्म करती है। पहला कि ऐसे सेल को या ऐसे सेल को मार देती है जो वायरस इन्फेक्टेड होते हैं या जिन सेल के अंदर मलिग्नेंसी हो जाती है। इसके साथ ही इंटरफेरॉन गैमा प्रोड्यूस करते हैं। इंटरफेरॉन गैमा और ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा ये मैक्रोफेजेस को एक्टिवेट करते होते हैं ताकि वो बैक्टीरिया को किल कर सके जिसने पहले से इंजेस्ट कर लिया। नेचुरल किलर सेल को नेचुरल इसलिए बोलते हैं क्योंकि अडाप्टिव इम्यूनिटी के आस्पेक्ट से देखा जाए, अडाप्टिव इम्यूनिटी से कंपेयर करें, अडाप्टिव इम्यूनिटी के सेल्स होते हैं जो आपको पता होगा कि जो सेंस करते होते हैं क्लास वन या क्लास टू के ज़रिए। जो क्लास टू वाला था वो हेल्पर के लिए और क्लास वन था साइटोटॉक्सिक के लिए, लेकिन ये उनको नहीं करते होते। इसके साथ इनके कोई मेमोरी भी नहीं होती और ये एक्सपोजर से इन्हांस भी नहीं होते और ये पहले से बने बनाए होते हैं, जनरल होते हैं, इनका कोई नॉन इनका कोई स्पेसिफिक रिस्पॉन्स नहीं होता, नॉन स्पेसिफिक रिस्पॉन्स होता है। अब नेचुरल किलर सेल सेल को किस तरह से मारते हैं कि जब भी कोई सेल में डिसफंक्शन आ जाती है, कोई इन्फेक्टेड सेल है या मलिग्नेंसी आ गई है, तो कुछ ना कुछ चीज़ें आना शुरू हो जाती हैं, तो वो उसको सेंस करते होते हैं। फॉर एग्जांपल कि अगर सेल की सरफेस के ऊपर class one M H C one molecule ख़त्म हो जाए तो उसका क्या मतलब हुआ कि सेल वायरस इन्फेक्टेड हो गया है, तो ये इस सेल को मारना शुरू कर देंगे। या फिर अगर कैंसरस सेल है तो कैंसर सेल के अंदर एक प्रोटीन होती है मीका, तो वो मीका एक्सप्रेस होना एक्सप्रेस होना शुरू हो जाती है, तो मीका को सेंस करने के बाद ये उस सेल को मारना शुरू कर देते हैं। तो ये मीका को और एम एच सी टाइप वन की डेफिशिएंसी को सेंस करने के बाद उस सेल को मार देते हैं। अब इनके की फीचर्स क्या क्या होते हैं तो वो यहाँ से देख लेते हैं। Nature of natural killer cell के लार्ज ग्रेनुलर लिम्फोसाइट्स होते हैं, इनके पास टी सेल रिसेप्टर नहीं होता, ना ही कोई सी डी थ्री प्रोटीन होती है, ना ही इनके सरफेस के ऊपर आई जी एम आई जी डी होता है जिस तरह बी सेल के ऊपर था। अब ये थाइमस में इनकी डेवलपमेंट नहीं होती, इनका नंबर नॉर्मल होता है severe combined immuno deficiency syndrome में। वैसे आपने सुना था कि severe combined immuno deficiency syndrome के अंदर अडाप्टिव इम्यूनिटी कम हो जाती है, लेकिन ये innate immunity का पार्ट है। अगर पहले से कोई एक्सपोजर हो जाए तो इनकी एक्टिविटी इन्हांस नहीं होती, ठीक है, पहले से एक्टिवेट नहीं होते, ठीक है, और इनके कोई मेमोरी नहीं होता। इसके बाद function of natural killer cell, ऐसे सेल को रिकॉग्नाइज करते हैं जो वायरस इन्फेक्टेड है, कैसे? Deficiency of M H C one को। वायरस इन्फेक्टेड सेल को कैसे पहचानते हैं? ये पहचानते होते हैं मीका प्रोटीन के जरिए। ये वायरस इन्फेक्टेड सेल को या कैंसर सेल को मारते होते हैं परफोरिन और गैरेंजाइम के जरिए। किलिंग नॉन स्पेसिफिक होती है और ये डिपेंडेंट नहीं होती कि M H C type one molecule के साथ प्रेजेंट हुआ है या टाइप टू के साथ, वन के साथ या टाइप टू के साथ। ये गैमा इंटरफेरॉन प्रोड्यूस करते हैं जो मैक्रोफेजेस को स्टिमुलेट करते हैं ताकि वो इंजेस्टेड माइक्रो को किल कर सके। अब नेचुरल किलर सेल ने मारना है वायरस इन्फेक्टेड सेल को या ट्यूमर सेल को, तो वो साइटोकाइन साइटोटॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, परफोरिन्स और गैरेंजाइम जो एपोप्टोसिस को इंड्यूस करते हैं। ये अपना काम करते होते हैं एंटीबॉडी को स्टिमुलेट करवाए बगैर, लेकिन एंटीबॉडी आईजीजी इनकी इफेक्टिवनेस को बढ़ा देती है। इस प्रोसेस को बोलते हैं एंटीबॉडी डिपेंडेंट सेलुलर टॉक्सिसिटी, ठीक है। कहते हैं कि जो मैक्रोफेजेस होते हैं मैक्रोफेजेस प्रोड्यूस करते हैं इंटरल्यूकिन 12 और इंटरफेरॉन अल्फा और बीटा, ये प्रोड्यूस होती है वायरस इन्फेक्टेड सेल से, तो वो इसको स्टिमुलेट कराना शुरू कर देती है नेचुरल किलर सेल को। और ये जाने के बाद वायरस इन्फेक्टेड सेल के ऊपर देखती है कि मीका है या नहीं, तो मीका है या नहीं, फिर वो क्या करते हैं, मीका है तो उसको मार देते हैं। कहते हैं कि जो हमारे पाँच से लेकर दस पेरिफेरल लिम्फोसाइट होते हैं वो नेचुरल किलर सेल होते हैं। अगर नेचुरल किलर सेल की फंक्शनल डेफिशिएंसी हो जाए तो इन्फेक्शन काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो जाते हैं। For example herpes virus, human papilloma virus और कैंसर वायरस, यानी वायरस वाले इन्फेक्शन और कैंसर वाले वायरस कौन से, हर्पीज वायरस और ह्यूमन पेपिलोमा वायरस। तो ये तो हमने पढ़ लिया नेचुरल किलर सेल तक, तो यहाँ तक तो हमने पढ़ लिया। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स को कवर करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।